दोस्तों भारत के अंदर क्रिकेट के खेल में अगर कोई देश की तरफ से खेलना चाहता है तो उसके लिए ना केवल उसे कड़ी मेहनत करने पड़ेगी बलकि काफी लंबे समय तक इंतजार भी करना पड़ सकता है और इस बात की ही गवाही है भारतिय टीम में खेल रहे आल रॉंडर केदार जाधो की कहानी जिरोंने अभी तक अपना पूरा लाइफ यूं तो क्रिकेट को ही समर्पित कर दिया लेकिन इसके बावजूद भारतिय नेशनल टीम की तरफ से उन्हें 29 साल के उम्र में जाकर पह इसी फीजदी से भी ज्यादा मैचे जीते हैं और दोस्तों खास कर वो अपने अजीबो गरीब बॉलिंग एक्शन को लेकर भी काफी चर्चे में राते हैं क्योंकि जिस साज़िदारी को बड़े बड़े गेंदबाज भी नहीं तोड़ पाते उन्हें भी केदार अपना श 26 मार्च 1985 से जब महराश्टर के पूणे में केदार जाधो का जन्म हो उनके पिता का नाम महादेव जाधो था जो कि बिजली विभाग में काम किया करते थे और उनकी मा का नाम मंदाकरी जाधो जो की एक हाउस वाइप थी और दोस्तों कहा जाता है कि केदार जाधो लेकर सोते भी थे और केदार जाधों की बाहिन सुचिता जाधों बताती हैं कि बचपन में वह कोई भी गोल चीज पाते ही गेंदबाजी का भ्यास करने लगते थे और इसी वज़ा से उन्हें बचपन में खुब डाट भी सुनने को मिला है हलाकि उनके लगाओ को देखकर सभी फैमिली मेंबर्स के मन में यह बात हमेशा ही चलती रहती थी कि केदार बड़े होकर एक अच्छे क्रिकेट के खिलाडी बनेगी और फिर इसी तरह से केदार ने अपनी शुरुवाती पढ़ाई MIT हाई स्कूल से कि हलाकि क्रिकेट के प्रती लगाओ उन्हें इतना ज्यादा था कि पढ़ाई में उनका कुछ खास मन नहीं लग सका लेकिन दोस्तों एक इंट्रेस्टिंग बात यह है कि जहां केदार पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे वहीं उनकी तीन बड़ी बहनों में से एक ने इंग्लिश में पीसडी, दूसरी ने इंजिनेरिंग और तीसरी बहन ने फाइनेंस में अम्बिय किया है हलाकि हाई स्कूल के पढ़ाई के बाद से केदार जादों ने क्रिकेट को ही अपना करियर बनाने का सोच लिया और जल्दी उनके टैलेंट को देखते हुए डिस्ट्रिक लेवल के क्रिकेट टीम में उन्हें जगा मिल गई और फिर डिस्ट्रिक लेवल पर कुछ साल खेलते हुए केदार के टैलेंट में भी काफी निखार आया और जल्दी 2004 में उन्हें महराष्ट के टीम में भी शामिल किया गया अलकि यहां तक तो केदार जाधों के लिए सब कुछ बिल्कुल सही चल रहा था लेकिन इसके बाद से केदार का डगर इतना असान रहा नहीं क्योंकि घरेली टीमों में शानदार परफॉर्मेंस के बाद भी उन्हें नेशनल टीम की तरफ से खेलने का मौका नहीं मिल पा रहा था और फिर समय बीतने के साथ ही उन्हें नेशनल टीम में तो अभी भी नहीं लेकिन IPL में डेली डेली डेविल्स की तरफ से उन्हें खेलने का मुखा मिल गया और फिर अपने पहले ही मैच में RCB की खिलाफ 29 बॉल पर 50 रन बना कर जादों ने भी अपनी टीम में जगा को सही साबित किया हलाकि आगे चलकर उन्होंने कोची तसकर्स केरला, रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर और चन्नै सुपर किंग्स की तरह ही अलग-अलग IPL टीम्स की तरफ से खेलना जारी रखा बहराल ECB 2012 में रंजी टॉफी खेलते हुए महराष्टी के टीम की तरफ से उन्होंने ट्रिपल सेंचुरी बनाया और 327 रन बनाकर वो नेशनल सेलेक्टर्स की नजरों में आ चुके थे हलाकि भारत में क्रिकेट के अंदर इतना ज्यादा कॉम्पोटेशन है कि टीम में जगह बनाना काफी मुश्किल काम है और इसे लिए ट्रिपल सेंचुरी जैसे बड़े अचुविमेंज के बाद भी केदार को नेशनल टीम में जगह नहीं मिल सका हलाकि केदार जादों ने भी अपनी उम्मीदों को बरकरा रखा और 2013-14 के रंजी टॉफी में 6 शतक के साथ उन्होंने सबसे ज्यादा 1230 रंड बनाए और अब इस बार इतने सारे रंज को देखकर सेलेक्टर्स भी केदार को नजरंदाज नहीं कर पाए और काफी देर ही सही लेकिन जून 2014 में बांगलादेश टूर के लिए उन्हें नेशनल टीम में सलेक्टर्स लिया गया हलाकि अब यहाँ भी देखिए कि सीनियर प्लेयर्स ने कुछ इस तरह से अपनी जगह बनाई हुई थी कि उन्हें इस सीरीज के किसी भी मैच के लेयंग 11 में खेलने का मौका नहीं मिला अलगी नवंबर 2014 में उन्हें एक बार फिर से स्रिलंका के खिलाफ खेले जाने वाले टूनामिन्ट में शामिल किया गया और यहां पर भी उन्हें मौका मिला भी तो पांचवे मैच में जहां उन्होंने 24 बॉल पर 20 रन बनाये थे लेकिन दोस्तों अपने अगले ही सिरीज में उन्होंने जिम बॉम्बे के खिलाफ 87 बॉल पर बिना आउट हुए कुल 105 रन बनाये और फिर यहां उनके खेल को देखते हुए जिन बॉम्बे के खिलाफ ही भारत के T20 स्कौर्ड में उन्हें जगा दिया गया और उन्होंने अभी तक वन डे मैचेज में कुल 26 विकेट लिये हैं और इन लिये गये विकेट्स में भी इंट्रेस्टिंग बात लिया है कि उन्होंने ज्यादातर टॉप ओडर्स में खेलने वाले बैट्समैन को आउट किया है और खासकर उनका एक अलग ही वालिंग एक्षन काफी चर्चे में रहता है और दोस्तों अगर केदार जादों के परसनल लाइफ की बात करें तो उन्होंने स्नेहल जादों नाम की लड़की से शादी की और स्नेहल से उन्हें एक बेटी गी पर आदोस्तों अंति में बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि केदार जादों ने अपने लाइफ में कभी भी हार नहीं मानी और इसी वज़ा से 29 के होने के बाद ही सही तेकिन आखिरकार भार्दिय टीम में उन्हें जगह मिलीगा और उनकी लाइफ स्टोरी हमें यह सिखाती है कि अपना काम हमें हमेशा ही करते रहना चाहेंगे सफलता देर ही सही लेकिन मिलते जरूर है आपका बहुमुले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद